सफाई कर्मियों की हड़ताल ने लोगों की मुश्किलें इस रूप में बढ़ाने यहाँ शुरू कर दी है कि पूरे राजस्थान के सफाई कर्मचारियों ने काम करना बंद कर दिया है। सामूहिक अवकाश लेकर काम का बहिष्कार किया जा रहा है। जयपुर में सफाई कर्मचारियों की हड़ताल का असर भी नजर आने लगा है। सफाई न होने के चलते कचरों के ढेर दिखने शुरू हो गए हैं। आम दिनों के दौरान जयपुर में कचरा इकट्ठा करने वाली 700 हूपर चला करती हैं। हड़ताल के चलते 100 हूपर ही चल रही हैं। जयपुर नगर निगम हेरिटेज और ग्रेटर के 8,500 से ज़्यादा सफाई कर्मी सामूहिक अवकाश लेकर आंदोलन पर उतर आए हैं। चौबीस हजार सात सौ सत्तानवे पदों पर हो रही भर्ती के प्रावधानों का विरोध के चलते सफाई कर्मचारियों ने काम अपना रोका हुआ है। हड़ताल पर गए कर्मचारी कह रहे हैं कि लॉटरी सिस्टम से भर्ती हो रही है, भर्ती में समझौते का उल्लंघन हो रहा है। हालाँकि सफाई कर्मियों के गुट ने अपने को आंदोलन से अलग कर लिया है। तो सफाई कर्मचारियों की हड़ताल की तस्वीरें हम दर्शकों के सामने रख रहे हैं और इस हड़ताल के चलते सोमू आनंद आम जनता इस रूप में परेशान हो रही है कि गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। इनकी क्या मांगे हैं जिसके चलते इन्होंने अपने काम का बहिष्कार कर दिया है और सड़कों पर उतर आए हैं?
जी देखिए, जो नई भर्ती होनी है करीब 25,000 पदों पे, 24,000 से अधिक पदों पर, तो उसके जो प्रावधान है उसको लेकर के ये विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि पिछले दिनों भी जब इन्होंने आंदोलन किया था तब एक समझौता हुआ था और इनका कहना है कि जो नई भर्ती में प्रावधान बनाए गए हैं वे उस समझौते का उल्लंघन कर रहे हैं। सबसे बड़ी मांग इनकी ये है कि जो वाल्मीकि समाज है उसे आरक्षण दिया जाए और उसे इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाए। जो लॉटरी सिस्टम से भर्तियां हो रही हैं उसे रोका जाए। इसके पीछे इन सफाई कर्मचारियों का तर्क यह है कि जो वाल्मीकि समाज से इतर जो लोग हैं जो सफाई कर्मचारी बनते हैं, ऐसा इन कर्मचारियों का आरोप है कि वे काम नहीं करते हैं, अपने बदले किसी और को ही ये काम सौंपते हैं जो कि वाल्मीकि समाज से आता है और उसके बदले बीच में एक राशि जो है वो स्वयं ले लेते हैं। तो इसको लेकर के बहुत विरोध ये कर रहे हैं। साथ ही साथ इनका यह भी आरोप है कि गैर वाल्मीकि समाज से आने वाले कर्मचारी जो सफाई कर्मचारी नियुक्त होते हैं वे दफ्तरों में बाबू के बतौर या फिर जो चपरासी का काम है उसके बतौर वो काम करने लगते हैं और सफाई कर्मचारी का जिम्मा अंततः वाल्मीकि समाज के लोगों पर ही आता है। इसलिए ये चाहते हैं कि जो पूरी भर्ती प्रक्रिया है इसमें सिर्फ वाल्मीकि समाज के लोगों को ही शामिल किया जाए। तो इस आरोप की वजह से ये हड़ताल पर चले गए हैं और इससे जाहिर तौर पर सफाई जो है वो पूरे शहर में नहीं हो पा रही है। जगह-जगह जो है कचरे का फैलाव हो गया है। हमने एनडीटीवी के माध्यम से अपने दर्शकों को यह दिखाया भी।
तो इस हड़ताल को खत्म करने के लिए कोई कवायद की जा रही है, कोई प्रयास किए जा रहे हैं प्रशासन की ओर से बातचीत करने को लेकर?
जी बिल्कुल, देखिए कल भी जो डीएलबी के निदेशक हैं उनसे बातचीत हुई इन सफाई कर्मचारियों की, लेकिन उस बातचीत में कोई हल नहीं निकल पाया। तो इसकी वजह से आंदोलन जो है अभी भी तेज है। आज भी एक बड़ी बैठक होने वाली है जो रामगंज में होगी और फिर उसके बाद ये आगे की रणनीति तय करेंगे। कल नगर निगम में बड़ी संख्या में सफाई कर्मचारी जो है वो इकट्ठा हुए थे, वहां पर उन्होंने बातचीत की थी और आज रामगंज में इकट्ठा होंगे। और ये इस बात की कोशिश है इनकी कि अलग-अलग जगहों पर लोगों को भी बताया जाए कि इनके साथ क्या समस्या है और उसके साथ-साथ और भी जो लोग कुछ जो सफाई कर्मचारियों का एक गुट जो इस आंदोलन से जरा अलग हो रहा है उसको भी इसमें शामिल करके इस आंदोलन को और भी बड़ा बनाया जाए।
नहीं, ये तो आंदोलन पर उतर आए हैं, हम देख भी रहे हैं, ताली बजा बजा के प्रदर्शन कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, लेकिन इस आंदोलन का असर आम जनता पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। कूड़े के कचरे के ढेर लगे हुए हैं, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा?
जी बिल्कुल, सबसे बड़ा सवाल है कि इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा और ये जिम्मेदारी तय करने की बात जो है वो निगम के अधिकारियों की है और इन जो सफाई कर्मचारी हैं उनको विश्वास में लेकर के जो भर्ती प्रक्रिया है उसको निकालना चाहिए था। जाहिर तौर पे क्योंकि इससे पहले भी इन्होंने आंदोलन किया था तब भी इनसे बातचीत की गई थी, उस वक्त अगर बातचीत से कोई रास्ता निकाल लिया गया होता तो आज यह स्थिति नहीं बनती। बहरहाल नगर निगम यह दावा जरूर कर रहा है कि वो अलग-अलग इलाके में अतिरिक्त कर्मचारियों के सहारे कुछ कोशिशें कर रहा है साफ सफाई की, लेकिन जो तस्वीरें हैं वो ये बयां कर रही हैं कि अभी वो कोशिशें जो है वो बहुत विफल हैं, उसमें और भी ज्यादा प्रयास की आवश्यकता है। जब तक ये कर्मचारी वापस नहीं लौटते हैं तब तक शहरवासियों के लिए मुश्किलें जो है वो जरूर बढ़ती हुई दिखाई देंगी।
और इस मुश्किलों का हल किस रूप में निकाला जाएगा, क्योंकि जयपुर कचरा सिटी बनता हुआ नजर आ रहा है, कूड़े के ढेर यहाँ पर लगे हुए हैं और अब इस मामले का हल किस रूप में निकला निकलता हुआ नजर आएगा सोमू आनंद, ये एक सवाल बना हुआ है। शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।